हाय स्टूडेंट्स, तो आज हम इस वीडियो में IBPS RRB Officer and Clerk का जो भी नोटिफिकेशन आया है 2021 का, उसके बारे में हम अब देखने वाले, उसके Highlights आज हम देखने वाले। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम स्टार्ट करते। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि आज हम इस वीडियो में क्या-क्या देखने वाले, क्या-क्या Highlights है इस वीडियो के। ओके, जो भी नए स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि फर्स्ट टाइम फॉर्म फिल करने वाले। जो स्टूडेंट ऑलरेडी एक्सपीरियंस है उनको बहुत ज़्यादा इसमें कुछ नया नहीं है, अगर आपने ऑलरेडी पता है तो ठीक है, अदरवाइज आप भी एक बार देख लो, कुछ नया आपको मिल जाए, समझ जाए तो। इसमें हम RRB scale 1, scale 2, Assistant सबके बारे में हम जानकारी देखने वाले, नए स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो क्या-क्या हम देखने वाले हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है अप्लाई करने की, उसके बारे में हम देखेंगे। ओके, पोस्ट क्या है, प्री रिक्विजिट फॉर्म अप्लीकेशन करने के पहले आपको क्या-क्या लगने वाला है। Okay, eligibility, application fee, exam structure, bank option, documents, online offline classes, ये सब हम चीज़ें देखने वाले हैं। ओके, तो लास्ट तक देखिएगा, वेरी स्पेसिफिक हम बात करते हैं, ठीक है। ओके, तो इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, तो this is the tentative schedule, ठीक है। ओके, तो अभी आपको लास्ट डेट जो एप्लीकेशन करने का वो है 28 ऑफ जून, मतलब ये महीने में 28 एप्लीकेशन डेट्स उसके स्टार्ट हो गए हैं एट, एट ऑफ जून से, ठीक है। तो यू कैन अप्लाई, बहुत ज़्यादा लेट नहीं करना है एप्लीकेशन करने के लिए। लास्ट में फिर वेबसाइट वगैरह उसका ट्रैफिक होता है, तो आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए। ओके, उसके बाद जो भी एग्जाम होगा online एग्जाम, तो यह online exam is in the August, exact dates नहीं बताए हैं, बट अगस्त में होगा, बहुत ज़्यादा पोस्टपोन होने का चांस नहीं है। Okay, mains exam will be in the month of September and October 2021। Okay, ठीक है, तो बाकी डेट्स आप चेक कर लो एक बार। अभी इसमें पोस्ट कौन से कौन से है, देखो अभी फ्रेशर्स के लिए पोस्ट कौन सा कौन सा है, uh, तो this is the one post, ये वाला मल्टीपर्पज ऑफिसर का। मल्टीपर्पज ऑफिसर को ही Assistant बोलते हैं और Clerk बोलते हैं, इसको भी एक्सपीरियंस नहीं लगेगा, फ्रेशर्स के लिए ये पोस्ट है। ऑफिसर स्केल 1, ये वाला जो पोस्ट है सेकेंड वाला, ओके, ये भी फ्रेशर्स के लिए पोस्ट है, they can apply. Officer scale 2, कहीं पर 1 ईयर एक्सपीरियंस और कहीं पर 2 ईयर एक्सपीरियंस है, वो आप आगे देखते हैं हम। और स्केल 3 के लिए 5 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, ठीक है। So these two post freshers can fill. Okay, तो आगे देखते हैं प्री रिक्विजिट क्या होता है। सबसे पहले तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट का क्या इशू है वो सबसे पहले हम बात करते हैं कि फाइनल ईयर में जो अभी स्टूडेंट है वो अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। कुछ यूनिवर्सिटी में एग्जाम्स हो गई है, कहीं पर एग्जाम्स नहीं हुए फाइनल ईयर की। सो what ever it is, 28 जून से पहले, 28 जून 2021 जो कि लास्ट डेट है एप्लीकेशन की, इसके पहले अगर आपका रिजल्ट आता है देन यू कैन अप्लाई।
ओके, रिजल्ट आता है तो ये आप अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज अप्लाई नहीं कर सकते। This is a very straight and clear cut instruction. Okay, आया ध्यान में, आगे भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो आपको अप्लाई करने से पहले आपके पास क्या क्या रेडी चाहिए, मोबाइल नंबर, ओके, चालू मोबाइल नंबर, चालू मतलब चालू नहीं, valid mobile number, email ID dedicated, okay, आपका खुद का चाहिए email ID, mobile number, then scan size photograph, signature scan किया हुआ, left hand thumb impression and hand written application. ये तीनों चारों का जो भी स्पेसिफिक क्राइटेरियाज है वो हम सब देखने वाले हैं आगे, ठीक है। आगे देखते हैं फोटोग्राफ स्कैन कैसे करें। तो ये फोटोग्राफ स्कैनिंग का इंस्ट्रक्शंस है, ठीक है। तो ये आप 4.3, 3 पॉइंट ये जो भी इंस्ट्रक्शन है उस हिसाब से आप स्कैन कर लेना, ठीक है। तो सिग्नेचर स्कैन करना पड़ता है, सिग्नेचर स्कैन का ये जो डायमेंशंस है ये वाला ज़रूरी है, और 10 टू 20 के बी ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। साइज़ आप नोट कर लो, साइज़ जो भी लिखा हुआ है 20 टू 50 के बी ये। अगर आप नेट क्या देखो, फोटो का डिजिटल फोटो मोबाइल से नहीं लेना है, ठीक है। फोटोग्राफ फोटो शूट करना है आपको स्टूडियो में और उसको स्कैन करना है, और आप नेट कैफे पर जाएंगे तो वो स्कैन करके देगा, उसको आप ये दिखा देना जो भी है। और ये साइज में आपको लेना है 20 टू 50 के बी। साइन करते हो तो इस तरह से आपको साइन करना है, व्हाइट पेपर और ब्लैक इंक, यहाँ पर क्लियर कट लिखा है, बहुत सारे लोग फिर ब्लू इंक से करते हैं, नो, ब्लैक इंक से करना है, लिखा है जो वैसा ही करना है, ठीक है। हे डायमेन्शन असलं पाहिजे, हे स्कॅनरवाल्याला सांगायचं, तुम्ही स्कैनर वाले को बोलो ये साइज चाहिए, कंप्यूटर सॉफ्ट कॉपी का साइज, ठीक है, ये वाला। ओके, नेक्स्ट, <clears throat> ये सैंपल के तौर पे मैंने ये यहाँ पर आ, करके रखा है। Thumb, left hand thumb impression चाहिए व्हाइट पेपर के ऊपर, ये व्हाइट पेपर जो होता है ना, जेरोक्स लेते हैं हम फोटोकॉपी उसका, और ये ब्लैक और ब्लू इंक कोई भी इंक में चलेगा, ठीक है। फाइल टाइप, ये फाइल टाइप जेपीजी जेपीईजी चाहिए और फाइल साइज ये चाहिए। नेट कैफे वाले को बोलेंगे तो वो कर देगा आपको, ठीक है। डिक्लेरेशन, अभी हैंड रिटन डिक्लेरेशन आपको लिखना है, ओके। ये वाला डिक्लेरेशन लिखा है, ये ये उसमें कंटेंट है उसका, ये आपको लिखना है। आई, ये आपका नाम आएगा यहाँ पर, जो भी आपका नाम है वो here by declare that वगैरह वगैरह, ये जो भी ये वाला इतना ही लिखना है बस, ओके। और यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस क्या दिया है देखो, the above mention hand written declaration has to be by the candidates hand written in English, if it is written by anybody else और any other language application will not be considered, ठीक है। आया ध्यान में, इसका फाइल साइज आपको चाहिए 50 टू 100 के बी और ये इंग्लिश में ही लिखना है आपको with black ink, black ink से ही लिखना है। फिर स्टूडेंट ब्लू से लिखते हैं और बोलते चलेगा क्या, चलेगा क्या नहीं, ब्लैक से ही लिखना है, ठीक है, ओके। देखो ये इस प्रकार से वो होगा और इस प्रकार से आपको लिखना है और स्कैन करना है, आया ध्यान में, लिख के स्कैन करना है, ओके। और ये सारी चीज़ें जो है अभी जो हमने देखी ये सारे प्री रिक्विजिट है, जैसे कि लेफ्ट हैंड थंब का सॉफ्ट कॉपी, इसका सॉफ्ट कॉपी, डिक्लेरेशन का, फोटोग्राफ का सॉफ्ट कॉपी और सिग्नेचर, ये चारों भी चीज़ें आप अपने पेन ड्राइव में साथ में रखो या तो आपके ईमेल आईडी पर वो सेव करके रखो, बाकी अगले एप्लीकेशन में भी आपको काम आएगा, बार बार इसका आपको काम गिरने वाला है एग्जाम फॉर्म के लिए, ठीक है। Eligibility क्राइटेरिया क्या है, एज एज ऑन 1/6, 1 जून के डेट को ऑफिसर मल्टीपर्पज के लिए मैक्सिमम एज इज 28 इयर्स Assistant के लिए, ऑफिसर के लिए 30 इयर्स, स्केल 2 स्केल 3 के लिए है। और अगर आप एस सी एस टी में हो तो 5 इयर्स रिलैक्सेशन मिलेगा, मतलब 28 प्लस 5 यहाँ पर हो जाएगा 33, और ओबीसी अगर हो तो 31, ये केस में रिस्पेक्टिवली सेम वेज यहाँ पर भी। ओके, आया ध्यान में आपको किस प्रकार से ये रिलैक्सेशन होता है तो। ओके, आगे देखते हैं। देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस क्या लगने वाला है। देखो यहाँ पर क्लियर कट लिखा हुआ है कि education qualification and experience as on last date of application that is 28/6/2021, इस तारीख को ही आपको चाहिए। आपको आया ध्यान में जो भी है वो इस तारीख को आपको चाहिए। ओके, तो देखो for multipurpose assistant bachelor's degree in any discipline recognised by the university, proficiency in local language prescribed by RRB, working knowledge of computer, और एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, यहाँ पर भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, स्केल 1, ठीक है ना। ये दोनों पोस्ट के लिए आप फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हो, बैचलर्स डिग्री। और अगर ये चीज़ है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा, bachelor's degree in any discipline from a recognised university, preference will be given to agriculture, horticulture, animal, but ये प्रेफरेंस इनको है, बाकी अदरवाइज कोई भी अप्लाई कर सकता है। बट इंटरव्यू में अगर जाते हो, मतलब एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री के स्टूडेंट, तो आप उनको एक प्रेफरेंस रहेगा, ठीक है। डेफिनेटली आप आपके इंटरव्यू स्किल्स में और रिटन एग्जाम्स में अच्छे होने चाहिए, that is the first criteria, ठीक है। अभी मान लो कि आपका नेटिव लैंग्वेज जो है, अगर आप मराठी आ, हो तो you can apply for the Maharashtra states. Okay, अगर आप देखो यहाँ पर भी वो लिखा हुआ है प्रोफिशिएंसी इन लोकल लैंग्वेज, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये। अगर जिनका भी स्कूल में मराठी सब्जेक्ट थर्ड लैंग्वेज भी होगी किसी की, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। देखो क्या लिखा, candidate who have already studied, candidate who have already studied the language of the state in standard 8 और level above standard 8 in government recognise board education school और हैविंग सर्टिफिकेट। ओके, मतलब आपको स्कूल लेवल में वो लैंग्वेज होनी चाहिए, मराठी होगी तो मराठी। ओके, अदरवाइज अगर आपको वो लैंग्वेज नहीं थी तो you can, अगर आप, तो फिर आपको आगे क्या लिखा है देखो यहाँ पर, where candidate does not meet the aforesaid criteria, मतलब ऊपर लिखा हुआ criteria of local language the at the time of selection he will be given a time of 6 month from the date of joining to acquire the proficiency. मान लो कि अगर आप हिंदी लैंग्वेज के बैंक में के लिए अप्लाई कर, करते हो आउट ऑफ महाराष्ट्र, जैसे कि एमपी है, छत्तीसगढ़ है, तो वहां पर भी आप जा सकते हो, प्रोवाइडेड कि हिंदी आपका एक तो लैंग्वेज आपको चाहिए मार्कशीट में लिखी हुई, अगर वो नहीं है तो आपको 6 महीने का टाइम मिलेगा आफ्टर सिलेक्शन टाइम मिलेगा और आप आपका इंग्लिश सॉरी हिंदी इंप्रूव कर लो। Same case with any other language if you want to apply. आया ध्यान में आपको क्या है तो ठीक है। उसे लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट कहते हैं, जो कि आपको बाद में देनी होती है अगर आपका वो पर्टिकुलर लोकल लैंग्वेज आपके मार्कशीट में नहीं है, उसका पढ़ाई नहीं की है तो ठीक है।
अभी देखो स्केल टू के लिए क्या क्राइटेरिया, देखो स्केल टू के बहुत सारे पोस्ट है। This is the scale two. General banking officer ये एनी ग्रेजुएट के लिए है, इसको टू ईयर एक्सपीरियंस चाहिए। जो लोग ऑलरेडी प्राइवेट बैंक में वगैरह काम कर रहे हैं, कोऑपरेटिव बैंक में काम कर रहे हैं, उनके लिए अच्छा चांस है। उसके बाद स्केल टू ऑफिसर का स्पेशलिस्ट ऑफिसर, स्पेशलिस्ट ऑफिसर का आईटी ऑफिसर है, कोई आईटी इंजीनियर वगैरह है तो वो एक साल के एक्सपीरियंस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। चार्टर्ड अकाउंटेंट, ओके, एक साल के एक्सपीरियंस पर अप्लाई कर सकते हैं। लॉ ऑफिसर को दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है, ओके। ट्रेजरी मैनेजर मतलब MBA finance chartered accountant one year experience, marketing officer को one year experience, agriculture officer को टू ईयर एक्सपीरियंस। तो ये अगर एक्सपीरियंस आपके पास है तो you go for scale two exam. देखो आप एक तो स्केल वन के लिए अप्लाई कर सकते हो जो कि फ्रेशर वाली पोस्ट है, उसको भी आप अप्लाई कर सकते हो, या तो फिर स्केल टू के लिए अप्लाई कर सकते हो। जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनके पास दो चॉइस है, स्केल वन और स्केल टू। अगर ये दो चॉइस आपके पास है तो दोनों में से एक ही आप अप्लाई कर सकते हो, दोनों के दोनों अप्लाई नहीं कर सकते। तो आई विल ऑलवेज सजेस्ट कि आप स्केल टू के लिए अप्लाई करो, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन कम होती है और एक ही एग्जाम है, दो एग्जाम्स नहीं है, वन एग्जाम एंड इंटरव्यू, बस आया ध्यान में। तो scale two should be your criteria provided you meet the desired experience level जो भी है, ठीक है, ओके। अब ये स्केल थ्री का है, स्केल थ्री मैनेजर पोस्ट, ये आप देख लो, फाइव ईयर एक्सपीरियंस इसको चाहिए, ठीक है। तो एप्लीकेशन Fees क्या है, देखो आप दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो फ्रेशर स्टूडेंट है वो दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एक तो Assistant अलग से और ऑफिसर के लिए अलग से, दोनों के लिए अलग अलग दो फॉर्म फिल करने होंगे और दोनों के लिए अलग अलग सेपरेट Fees भी पेड करनी है। ध्यान में आया आपको, ठीक है, एक ही फॉर्म में दो दो नहीं चलते, ठीक है। तो this is the last date और ये Fees है। अगर आप जनरल ओबीसी है तो 850 लगेगा और S C S T P W D है तो 175 लगेगा। Same case for the officer also. आया ध्यान में, ठीक है। अभी देखो online एग्जाम का स्ट्रक्चर क्या है। ये जो officer and multi officer sorry multipurpose assistant का है उसको प्री मेंस दो ही दो ही स्टेजेस है, इंटरव्यू नहीं होगा। ऑफिसर के लिए pre mains interview, scale two scale three के लिए भी सेम केस। आया ध्यान में, आगे देखते हैं। देखो एग्जाम स्ट्रक्चर क्या है। एग्जाम स्ट्रक्चर है ये ऑफिस मल्टीपर्पज और Assistant और Clerk के लिए क्या होता है। देखो दो ही है, इसमें सिर्फ दो सब्जेक्ट है प्री में, रीजनिंग एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, 40-40 मार्क 80 हो गए और 45 मिनट्स का टाइम है, 45 मिनट्स में 80 क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा स्पीड लगती है यहाँ पर, अच्छे खासे हाई कट ऑफ जाते हैं, 80 में से 80 भी सॉल्व करते हैं स्टूडेंट, ओके, अच्छी खासी एक्यूरेसी के साथ, ओके। तो यहाँ पर इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं है, this is one thing. And what is mean by numerical ability, numerical ability मतलब जहां पर ज्यादा से ज्यादा कैलकुलेशंस हो, पटापट पटापट कैलकुलेशंस आप सॉल्व कर सकते हो, ऐसे क्वेश्चन ज्यादा रहेंगे, जैसे कि simplification, approximation, number series, data interpretation, ये इस पर ज्यादा फोकस रहेगा। कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स रहेंगे भी रहेंगे कमर्शियल मैथ्स के, बट वो इजी लेवल के रहेंगे, जहां पर लॉजिक कम है बट कैलकुलेशन थोड़े से ज्यादा है। आया ध्यान में, आंकड़े बोर्ड ज्याला म्हणतो आपण, ओके, नंबर से खेलना, वो वाली चीज यहाँ पर रहेगी, ओके।
Officer scale 1 को रीजनिंग है और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लिखा है। देखो यहाँ पर न्यूमेरिकल एबिलिटी लिखा है, यहाँ पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लिखा है। मतलब क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब कमर्शियल मैथ्स और वर्ड प्रॉब्लम्स इसमें ज्यादा रहेंगे। ओके, इसमें भी सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन, नंबर सीरीज आएगा, डेटा इंटरप्रिटेशन भी आएगा, बट वर्ड प्रॉब्लम्स की डिफिकल्टी लेवल यहाँ मतलब क्लर्क वाले एग्जाम से थोड़ी सी ज्यादा रहेगी। आया ध्यान में? ठीक है। Same case, 80 marks, 80 questions, uh, 45 minutes. अभी आप ये जो एग्जाम है, ये एग्जाम आप कोई भी लैंग्वेज में दे सकते हो। यहाँ पर जो लिखा हुआ है मीडियम ऑफ एग्जाम, मान लो कि आप महाराष्ट्र में है तो इंग्लिश दे सकते, इंग्लिश में दे सकते हो, हिंदी, मराठी और कोंकणी लैंग्वेज में दे सकते हो। But I always suggest students to go for English exam only और इंग्लिश लैंग्वेज ओनली, अदरवाइज ये आपका चॉइस है, ठीक है। बिकॉज हम पढ़ाई इंग्लिश में करते हैं, पढ़ाई के लिए इंग्लिश में मटेरियल बहुत ज़्यादा है और RRB छोड़ के बाकी सारे एग्जाम्स के लिए हमें English as a subject prepare करना होता है। That is why English is always recommended, ठीक है। आगे देखते हैं। अब ये मेंस एग्जाम, देखो मेंस एग्जाम में क्या होता है। मेंस एग्जाम 200 मार्क, 200 क्वेश्चन, 2 घंटे का टाइम है। रीजनिंग एक आएगा, उसके बाद कंप्यूटर नॉलेज, जनरल अवेयरनेस। यहाँ पर ये देखो, ये फोर ए फोर बी के सामने डॉट किया, मतलब ये दोनों में से कोई तो एक आपको चूज करना है, दोनों में से कोई एक, या तो इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज, दोनों में से कोई भी एक आप चूज कर सकते हो। और न्यूमेरिकल एबिलिटी तो है ही है, आया ध्यान में। सेम यहाँ पर भी है, ऑफिसर के लिए और क्लर्क के लिए दोनों, ऑफिसर स्केल 1 के लिए और क्लर्क के लिए, दोनों में से कोई भी एक, हिंदी और इंग्लिश। ये चॉइस सिर्फ RRB के मेंस में है। इंग्लिश की जगह आप हिंदी लैंग्वेज चूज कर सकते हो एज अ सब्जेक्ट, ठीक है ना। जो इंग्लिश का सेक्शन है वो सेक्शन की जगह आप हिंदी सेक्शन ले लो। बाकी के जो है रीजनिंग, कंप्यूटर, जनरल अवेयरनेस, वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही सब आपको क्वेश्चंस रहेंगे या तो हिंदी क्वेश्चंस रहेंगे। ये सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं। आया ध्यान में, इंग्लिश लैंग्वेज की जगह हिंदी लैंग्वेज आप ले सकते हो। This is facility only for RRB exams and not for any other exam. आया ध्यान में, ठीक है। RRB PO Clerk के लिए फैसिलिटी नहीं होती, ठीक है। वहां पर आपको इंग्लिश ही सब्जेक्ट होता है, इंग्लिश लैंग्वेज, और इंग्लिश में ही आपको उसका जवाब देना होगा। आया ध्यान में, ठीक है। अभी ऑफिसर स्केल 2 के लिए क्या है, ऑफिसर स्केल 2 के लिए प्री एग्जाम नहीं होती, ये डायरेक्ट ये एक एग्जाम होगी, ये वाली एग्जाम। और officer scale 2 specialist officer जो है इनको प्रोफेशनल नॉलेज का एक एग्जाम रहेगा, जैसे कि लॉ, मार्केटिंग, एचआर, ओके, उस टाइप का। आया ध्यान में आपको, ठीक है। आगे देखते हैं। Online scale 3, स्केल 3 के लिए भी हिंदी इंग्लिश वाला जो भी क्राइटेरिया वो भी है, वो आप चेक कर लो एक बार। ओके, अभी आपको Options क्या देने हैं। अभी आपको जब फिल करते हैं आप एग्जाम में फॉर्म, अभी एप्लीकेशंस, तो वहां पर आपको प्रेफरेंस देना पड़ता है एग्जाम्स का, मतलब बैंक का। तो अभी जब आप, अगर आप विदर्भ के स्टूडेंट हो और आप, आपको चाहते हो कि आप विदर्भ में आपके पोस्टिंग हो, तो विदर्भ कोकण ग्रामीण बैंक आप, आप, आपका पहला प्रेफरेंस दो। देन महाराष्ट्र ग्रामीण बैंक जो कि, अ, मराठवाड़ा में ज़्यादा लोकेटेड है। ओके, अभी इस बार वीकेजीबी की जो भी ये है Vacancies है वो क्या है, उसके सामने लिखा है एनआर। एनआर मतलब नॉट रिपोर्टेड। इसका मतलब है कि अभी उन्होंने Vacancies नहीं निकाली है एडवर्टीजमेंट में, नोटिफिकेशन में, बट वो बाद में आ सकती है Vacancies, ऐसा मतलब होता है नॉट रिपोर्टेड का। सो, ऐसा मत करो कि विदर्भ कोकण ग्रामीण बैंक की Vacancies नहीं है तो ये डालो ही मत, बाद में आ सकती है। आया ध्यान में आपको? अगर ये मान लो कि अगर विदर्भ कोकण ग्रामीण बैंक की Vacancies नहीं आई तो भी आपको इसका फर्स्ट ऑप्शन ही डालना है, पहला ही प्रेफरेंस डालना है। ओके, नहीं आई तो भी, अगर इसकी Vacancies नहीं आई, जीरो Vacancies है, तो जब भी आपका रैंक आएगा अलॉटमेंट के टाइम, तो आपको अगर ये जीरो Vacancies है तो आपका ये ऑप्शन और ये प्रीफरेंस चेक किया जाएगा for the allotment of the bank. आपका वहां पर कोई भी लॉस या कोई भी नुकसान नहीं होगा अगर आप ये नीचे डालते हो तो। आया ध्यान में आपको क्या है? तो अगर आप मराठवाड़ा के स्टूडेंट हो तो और आप चाहते हो कि आपको ये बैंक मिले तो आप ये ऊपर डालो। आया ध्यान में आपको? अगर आप चाहते हो कि आपको ये बैंक मिलना चाहिए पहला प्रेफरेंस, तो ये पहले ऊपर डालो। लक्ष्य आया ध्यान में आपको? जो भी बैंक आप चाहते हो कि आपको वो मिले तो बहुत अच्छा है, तो वो बैंक सबसे ऊपर डालो, चाहे उसकी Vacancies अभी नहीं है, नॉट रिपोर्टेड है या नील भी है, तो भी आप वो बैंक ऊपर रखो। अगर वो बैंक की Vacancies नहीं आती तो इमीडिएट आपका सेकंड ऑप्शन चूज किया जाएगा या चेक किया जाएगा। आया ध्यान में? ठीक है। जो भी महाराष्ट्र के स्टूडेंट है वो हिंदी स्पीकिंग Language जो भी है, हिंदी नेटिव Language वाले, वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हो, वो स्टेट में आप अप्लाई कर सकते हो। आया ध्यान में? जो कि स्टेट्स है एमपी, राजस्थान, यूपी, बिहार, छत्तीसगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, यहाँ पर Hindi language is the local language, you can go for these preferences also. तो I will suggest MP, Rajasthan ये महाराष्ट्र से थोड़े नजदीक है, तो you can consider these banks. मतलब यहाँ पर जो भी बैंक्स है, इन ये बैंक के नाम नो, डिटेल नोटिफिकेशन में है, वो आप एक बार देख लेना। आया ध्यान में? जो भी स्टूडेंट नागपुर के आसपास रहते हैं वो लोग छत्तीसगढ़ या तो फिर एमपी, ये दोनों स्टेट के आप बैंक डाल सकते हो जो कि नागपुर बॉर्डर के पास में है। आया ध्यान में आपको? ठीक है, तो इस प्रकार से आपको प्रेफरेंसेस देने हैं। आगे देखते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या होता है। डॉक्यूमेंट देखो, multipurpose for multipurpose document verification is at the time of joining. Joining के टाइम पे होगा डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन। ऑफिसर्स के लिए क्या होगा, verification at the time of interview रहेगा। अभी आपको कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड नहीं करना है, ओके देखो, और कोई भी डॉक्यूमेंट कुरियर नहीं करना है। आया ध्यान में? Not to courier, not to upload. आया ध्यान में? ना ही आपके मार्कशीट, ना ही आपके कास्ट वाले सर्टिफिकेट, कुछ भी नहीं। अभी सिर्फ आपको आपकी सही जानकारी फिल करनी है, उसका verification at the time of joining and at the time of interview होगा। आया ध्यान में? एज पर द पोस्ट. ठीक है, सो कुरियर भी नहीं करना और स्कैन करके अपलोड भी नहीं करना है डॉक्यूमेंट। तो स्कैन करके अपलोड करना है वही चीजें जो कि अभी हमने देखी, ओके, थंब, डिक्लेरेशन वगैरह वो वाली चीजें। अभी लिस्ट ऑफ द Documents क्या क्या लगते हैं ये वाला एक बार चेक कर लो आप एकदम तुरंत, ठीक है।
Print out of the valid call letter, call letter आएगा उसका प्रिंट आउट लगेगा, ठीक है। पेमेंट रिसिप्ट होगी उसकी, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, ठीक है। आपके करियर के डॉक्यूमेंट मतलब दसवीं बारहवीं का सर्टिफिकेट या मार्कशीट, ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास हो तो, कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट वैलिडिटी, ओके। जो कॉमर्स के स्टूडेंट होते हैं उनके पास कास्ट वैलिडिटी नहीं होता है, तो आप अप्लाई कर दो कास्ट वैलिडिटी के लिए, ओके। अभी एग्जाम आई है, अपना, आपने अप्लाई किया, ये रीज़न आप दे सकते हो, समाज कल्याण ऑफिस में अप्लाई करना होता है, वो आप दे दो, आया ध्यान में। अगर आप ओबीसी में को बिलोंग करते हो तो आपको कास्ट वैलिडिटी और non creamy layer certificate, non creamy layer certificate आपको देना होगा, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके सिवा आप ओबीसी में नहीं आएंगे, ठीक है। अगर आप ईडब्ल्यूएस के थ्रू अप्लाई कर सकते हो तो ईडब्ल्यूएस का भी सर्टिफिकेट आपको अलग से लगेगा, वो आप एक बार चेक कर लेना। आया ध्यान में आपको क्या है, तो ये सारी चीज़ें आपको at the time of verification लगने वाले, अभी स्कैन करके नहीं करना है, अभी अप्लाई कर दो और जो भी Documents आपके नेसेसरी है वो जमा करके रखो, अगर आपके पास नहीं है तो अप्लाई कर दो। आया ध्यान में, ठीक है। तो इस टाइप से ईडब्ल्यूएस में अगर आप एलिजिबल हो तो ईडब्ल्यूएस के थ्रू अप्लाई करो। ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ बहुत कम होते हैं। EWS is for open category students, जो स्टूडेंट कोई भी रिजर्वेशन में अभी तक नहीं है वो ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन ले सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हो। इसको कुछ क्राइटेरियाज है, जैसे कि आपके फैमिली का इनकम आठ लाख से नीचे चाहिए, कुछ लैंड का क्राइटेरिया है, कुछ फ्लैट और ज़मीन का प्लॉट का क्राइटेरिया, दो तीन क्राइटेरियाज है, वो आप नोटिफिकेशन में एक बार पढ़ लेना और आप एलिजिबल हो तो डेफिनेटली गो फॉर ईडब्ल्यूएस। आया ध्यान में, कट ऑफ कम लगते हैं ईडब्ल्यूएस के। जो ऑलरेडी कोई रिजर्वेशन ले रहे हैं जैसे कि S C S T O B C, उनके लिए ईडब्ल्यूएस नहीं है। आया ध्यान में, ठीक है। Document at exam hall, exam hall में क्या क्या लगने वाला है, देखो एग्जाम हॉल में आपको आईडी प्रूफ का जरा ओरिजिनल एंड फोटोकॉपी, ये दोनों चीज़ें लेकर जाना है, ठीक है, ओके। <clears throat> हॉल टिकट रहेगा वो भी लेकर जाना है, ठीक है, बस ये चीज़ें हैं, ओके, ठीक है। तो भी ज़्यादा से मतलब मैक्सिमम चीज़ें हमने कवर कर ली है और सबको अभी पता चल गया कि हाउ टू अप्लाई वगैरह वगैरह। तो नई बैचेस अपनी ऑनलाइन ऑफलाइन चालू होने वाली, जो कि रिपीट स्टूडेंट है, न्यू स्टूडेंट है, एग्रीकल्चर के स्टूडेंट है, उन सबके लिए तो you can enroll for the online और Offline Clases, ठीक है। सो, uh, मेरा नाम अमित शेलगांवकर है, मेरे बारे में नहीं बताया मैंने। नाइन्टी सेवन परसेंटाइल थे मुझे M B A C T and bank of Maharashtra में एज एन ऑफिसर करके भी काम कर चुका हूँ। तो if you are interested you can call this number, okay, for online और Offline Clases. तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा एंड अगर आपको अप्लीकेशन में सारा ऑलमोस्ट सारे डिटेल्स हमने कवर किए हैं इसमें, फिर भी कोई अगर आपको डाउट हो हाउ टू फिल और कैसे क्या करना है, कुछ डाउट है तो ये नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ओके। कुछ डाउट डिफिकल्टी क्वेरीज है तो you can ask on this number through WhatsApp. आया ध्यान में, ठीक है, ठीक है। फिर आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you.